तो अब हम डाइस्टिट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् सब कोशन आता है कि what is succus endericus and succus endericus means intestinal juice एक ही बात है कोई इंदर नहीं है दो में ठीक है okay next है कितना secretion होता है per day two to three liter per day जो है वो intestinal juice secret होता है pH किती होती है इसकी 7.8 मतलब alkaline pH है इसकी ठीक है यह दो पार्ट में divide है intestinal जो glands है एक है crypt of liver can और एक है brunner's gland ठीक है crypt of liver, crypt का मतलब क्या होता है crypt जो word has का मतलब होता है base नीचे और यह जो gland है crypt of liver can है यह कहां present है यह देखिए यह विलाई है यह दूसरी विलाई यह तोनों विलाई है और विलाई की जो पीछमें ऐस पी यह आ रहा है यह जो यह होती है जो की function करती है gland की तरह और इन ही cells को together हम क्या कहते एक साथ को लागा हम क्या कहते है crypt of liver can ठीक है तो crypt of liver can है यह area this area is crypt of liver can इस crypt of liver can में कॉंपोजी gland present है पहले हैं यह एंटरोसाइट्स तो कुछ यहाँ पर कैसी है जैसे मानी जी में यहाँ पर आया था हूँ इसको इस एंटरोसाइट इस एंटरोसाइट ठीक है क्या करती है secret water and electrolytes next है goblet cells goblet cell मतलब they secrete mucus मानी जी यह मेरे cell में आता है यहाँ पर यह क्या है goblet cells ठीक है इसे crypt में यह जोई base है this area is यहाँ पर समझ लीज़े आप यह एरिया crypt है it is crypt of liver gun कहते है इसको कि लेवर के सांटिस्कार रहा है जिरो ने इसको discover किया था to crypt of liver gun कहते है इसको इसमें different type cell present है जो कि कुछ secret कर रहे है collectively इसे इसे को कहते है कि crypto liver gun इसमें कौन कहते है पहली बताया मैंने आपको entrocyte एक्जाम्ट के लिए मैं बनाती के entrocyte दूसरी है goblet cell goblet cell यह को सिर्ट हरती है entrocytes cigarette water and electrolytes ठीक है parent cells यह क्या है इसे में एक और मनास हो आपकर क्या this is parent cell यह P this is parent cell यह क्या है found only in deodenum यह सिर्फ deodenum में मिलेगी बही बात तो parent cell यह important point है that is found only in deodenum चीक है अचल्ब deodenum में जो बिलाई होंगी जो बिलाई होंगी दो उनके बीच में जो base होगा जो सिर्फ crypto liver gun कहते है तो deodenum यह बिलाई है सिर्फ वही मिलेगा यह parent cells okay, बाकी जो और चेक होंगी तो वहां पर crypto liver gun होगा crypto liver gun तो बहर चेक होगा जहां भी बिलाई है यह डूसरी बिलाई है तो यह crypto liver gun यह दूसरा crypto liver gun तो यह तो पूरी इस्माइटस्टाइज में पता है लेकिन वह विलाएगी जो की इस्माइटस्ट जो डीडिनम पार में प्रेज़ेंट है वही पर सुष परतसर मिलेगी ठीक है तो क्या है फाउंड ओली दियोडिनम इनके पास बहुत होता है और असे जो फिलिक कुछ ग्रेंडूल सुथ है ठीक है दे सिक्रीट लाइसोजाइन उनका फंक्शन है क्या है लाइसोजाइन को सिक्रीट करना है एंटी बैक्टिकल एंजाइन ठीक है तो इस इंपोर्टन फंक करना है कि इत क्या सिक्रीट करता है ठीक है नेक्स्ट है आर्जेंट टाफन सेल्स एक ताइप और सेल्स समझ लीजी आप तसे यहां पर यह है क्या आज अजेंट टाफन सल्ट यह हो गया तो आज़ने इस करती है इस सिंथेसाइज करती है 5-Hetroxy-tryptamine 5-HT 5-Hetroxy-tryptamine क् प्रिकरसर है सेर टोनिन का ठीक है आप कह रहे होंगे सर्फ आजेंट टाफन सेल्स तो वहां प्या अजिस्ट में वहां भी है प्रिजेंट यह से नेम हैं और यहां भी है फर्क्या है कि वहां पर वह बनाती है क्या 5-HT-5-H-t-5-H-t-3-pricursor है सेर टोनिन का मतलब अगर तो यह नहीं बनेगा तो serotonin नहीं बन पाएगा तो यहां फरिदेता हूं उसको प्रिकर्सर ऑफ serotonin तो इसके राबा यह function हो रहा है कि the secret, the synthesize, secretion hormone, यह secretion hormone एक होता है उसको भी secret करती है उसको भी synthesize करती है तो दो function हो गए इसके to secret secretive hormone and synthesize 5-HT-5-Hydroxy-Tamin इस एंजयम का function क्या है? यह समस्म हम एक साथ देहेंगे कई सारे enzyme में पढ़ना है तो हम उसको बाद में बना कर देहेंगे अब अपस नहीं जान जिया कि यह एक secretive enzyme यह hormone के release करती है ठीक है? तो यह होगा crypto-oliver-kind this area is complete अब इसके लाबा है डुसीघाल इंटस्टलेंड में पें दूसरीघाल नाम रांती है ? इंकने नाम क्या है ? Brunner's Glend Brunner's Glend क्यों क्रिप्टा टॉर्पीली पर नहीं होतिय है स्कृप्टलेंड नहीं होति है वह का हम पर उती है ? म्यू सं क्योंट होति है तो आपको याद है कि हमने जो हेस्टीलाजी देखी थी इति करनाल की उसमें सबसे बहुत इले कले सेरोसा उसके बाद अंदर आते हैं एक कलो चीती मॉसकोडरिस फिर क्या है सब्मिकोसा है सब्मुकोसा है और अंगर से बाहर चलें तो पहले क्या है सब्मुकोसा में यह एंजाइम और मिलेगी और हमक्राइब करती है कुछ एनजाइम और मुकस फर्क क्या दर्म है कि यह ग्राइंच विखर जड़ा सिर्ट करती हैं, ठीक है? कौन सी? ब्रुनर्ट्स ग्रेंड्स ग्रेंड अब ब्रुनर्स ग्रेंड ग्रेंड यह हो गया? यह अब क्रिप्सब लिवर है तो यह इंटेट्स ग्रेंड यहां पर कॉंटीन होगी लेकर हम मैं देखना लाए कि ए जो सक्कस एंटरिकस है यह आपको जानना जरूरी है सबसे पहले हमने इसके एंगाइंच को चाल पांच गलेट कर रखा है एक एक पहरा जो कार्बोहयलेक को डिश्ट कर सकती है उनके नाम है माल्टेस, आइसो माल्टेस, सुकरेस, लेक्टेस, ऑल्फा डेक्स्तर लेग्स्तर अचार्डाइब्स कि कर सकते हैं यह कौन से का क्रियोम औरभायोररेटटक यह जे aanकराइब迁 excess ju Laz trying assistance को मॉनसेघराइब्स जोड़ हैं प्रोटीन डायस्टिक इसके पास वुक्ते गॉन्बोल से अमयलोक टाइड और डायक टाइड इस ही दो एंजाइम प्रेजन्ट है सकका सेंट्री कस्प्र ठीगे फेट फिरीज के पास सिर्फ एक है एक ही ऍंटिक कैसे टीजिक टोकुक एच्ट सफ बन लंगेंच होदा सक्रणारों नंच्यार्शाहिए। टोविटीज्ञ अन्नियूैड चेर्णारी थोब मतलब टोजर आ उसके ये तैडीज o में लिए इसके पास दोट कूरह कि उसके पट्ञै। अच्टिवेटर एंज़ायं कैलाता है यह एंजय DAY additions में सीधे सीधे नौड नहीं होता बलकि इसका काम indirect होता यह क्या काम होता है इसका हम देखेंके पामा अबहा को सम Kids पर हो यह किसी एक況 मैं तरहां करेंगा इसलिए इसका नाम क्या है एक्टिवेटर एंजाइम, नाम क्या है इसका एंटरो काइनेज, ठीक है, एंटरो काइनेज, इसको हम इसका ठीवेटर एंजाइम है, एक्टिवेटर एंजाइम है, ठीक है, तो इसका नाम क्या है, एक्टिवेटर एंजाइम, ठीक है, ठीक है, तो तो यह लिवर के साल लिवर के साथ अफरतव या ईकत इसके जह फेक है लिवर के साल गळान पार हुँए क क मे लिवर की पास पावर रिजेमलेशन है, हतना कि जब कावीं पाइट में पाँट करते हैं और वाँट करने से ही काफी रहता है क्योंकि बाकी पाइट पलकी साइल्स अपना बना डियता है जो पाव कावीं नहीं बचामणों पाट का जोगा है उतुक्तिंप 27 चरह है एक बीच में लेगामेंट प्रिजेंट होता है यह लेगामेंट कराता है फैल सी फॉर्म लेगामेंट यह करेक्टिव तिशू का बना होता है और यह मतलब दोरों लोपस को जोर दायक तिरीके से ठीक है तो आप क्या सकते है किसका मेरा हुआ है फाइप्रस अब राइट लोप जो है यह पीछे की तरफ आप देखते है इसको तो यह तीन सब डिविजन से होने होते है तीन पार्ट में डिवाइड होती है कौन से होते हैं वो कौरेट लोप प्रॉपर जो है फिरसे तीन पार्ट में डिवाइड है कौन से कौरेट लोप असा कोई डिविजन नहीं है और लेफ लोप जो राइट लोप से छोटी है बहुत छोटी है एकशली है अगर आप पूरी दिवर्बर को दिखोगे तो लेफ लोब जो है वो वन बनाती है और बाद की जो राइट डोब में कितना बनाती है 5 by 6th part ठीक है 5 by 6th part बनाती है को राइट डोब इतना अंतर है दोरों के size में weight जो है liver का male of female में different than male में ये weight 1.4 to 1.8 kg है और female में ये weight 1.2 to 1.5 kg है ठीक है is the difference in the weight of liver in male and female अचे नेक्स है liver के अंदर छोटे छोटे compartments बने हुए और compartments को क्या कहते है है hepatic globules hepatic globules liver contain hepatic globules मतला compartments ठीक है these globules are covered by ये compartments अगर मने आपर दुगाया है और ये चुपार्टमेंट होता है it is covered by a special connective tissue covered by dense connective tissue called glissan scapsule तो इसमें चुपार्टमेंट से जो globules है hepatic globules they are covered by dense connective tissue layer known as glissan scapsule और glissan scapsule का होना लिवर में ये एक characteristic mammalian feature it is a characteristic mammalian feature और ये सिर्फ में मिलेगा और और किसी में नहीं मिलेगा globules containing glumens के तर क्या होते है छोड़ी cells होती है cord form मतलि एक line ऐसी a cord type होती है और इस form में arrange होती है cells जैसे यह होना रखी है एक ये cord है एक ये cord है एक ये cord है एक cord form में present होती है और ये जो एक एक किसमें cell है ये is cord में वी एक cell के राथ है क्या अगुम्हींताें पोधिक होड़ है कि अगोर्च थो целक्रशमोट to h theVEN अचिंज पेड़ाा है कि बलर की इस प्रेटर्शार्चरल आtापूर्जीर और गाम हे मैंज हसेखिए चिक है। और बाइल के वाले हमें। college is 고. जिस के गालम्यदट ने पहुंचता है तो वहां पह सकी पह प्हूंच सेलो हो जाती है। बाईलगूसमें भूर्च उसकि प्हूंसे हो तुक्या बाइलगूय्टऑ और जोते हैं, sodium tolacolate, sodium bicarbonate and sodium glycolate. ये तीन इसमें bio salt होते हैं, जिसकी विरस्ते की इसकी पी एच है वो alkaline होते हैं. Bio pigments, दो bio pigments देखें, benilubin और beneverdil. ये दो इसमें bio pigments बिलेक होते हैं. पर दे, bio juice में इसे प्रेशिशन होता है, कितना होता है, 500-1000 ml. 500-1000 ml, is the per distribution of bio juice. तो ये, it's a initial part of the labor, इसके बाद हम कुछ और लेवर के बारे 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 जैसे की function of labor है, और इसके लाब हम पाथ विये, bio juice किस तरीके से आगे पहुचता है, just time तक, वो हम next उसमें लेखें. Okay, तो अब हम schematic representation देखते हैं कि किस तरीके से bio juice आगे बनता है, तो हमें पता है कि लेवर में बनता है, लेवर में कौन बनाता है इसको? हिपेटोसाइट्स, ठीक है, तो हिपेटोसाइट्स नहीं का मनाया, vile juice को मनाया, हिपेटोसाइट्स उस बारे जूस को पोर कर देती है किसमें bio canaliculi या फिर bio capitalis भी कहलाती है, ठीक है, bio canaliculi या bio capillaries एकी ही बात है, बाइन कैनाली गुली में जब आयो गए घंण से, शोविल्धा में इसे बाद पहुचका एक कैनाल होती है बड़ी कैनाल बाइन कैनाल को wh0 लेवर में it है वहा है हैध कराँ को भाग फिर यहां से एग प्रांच निकलती है रइड रोप posis और आथी यहां पर इक है्ध केना हो गीं कर इंद आ और यहां पर में क्या हुए आज बारे चेलाल कुशें तो दोनों जगे से गया रहा बाय चुसा रहा है इंद दिख़ यह राइण हैपैटिक डॉक्त लेको और लेको यहां पर निपार के बाहर याँ अगहाती है जोईन कर दिया, जोईन करने के पात रुट बलती है जिने कोपन हेटिक डॉक्ट, ठीक है अब यह कामन हेटिक डॉक्ट होती है यह बाय जोग तरीके से तो यहां पर यह जो डॉक्ट है इसकी जो गॉल बेटर को इससे जोड रहे है यह क्या गलाती है cystic duct cystic duct okay गॉल बेटर में कब भी stone हो जाते हैं और हम गॉल स्टोन्स कहते हूं गॉल स्टोन्स ठीक है फिर यहां से फिर यह बाय जूस जब यहां से सिरीट करेगा तो फिर यह आपे बड़ता है और यहां पर एक sphincter present होता है sphincter में पता क्या होता है कुछी जो बान देती किसी पर इस तरीके से तो sphincter present होता है यहां पर इसे कहते है sphincter of boiden b-o-y-t-e-n sphincter of boiden okay तो यह remnant कर सकती है bile juice के flow को उसके बाद bile juice आगे बढ़ेगा और इस bile juice में यह pancreas है pancreas से juice आएगा pancreatic juice वो भी आखे-सी में add हो जाएगा अब यह जो duct है यह जो pancreas से जोड रही है इसको इसमें कहते हैं क्या pancreatic duct या duct of virsang duct of virsang ठीक है pancreatic duct है duct of virsang pancreas को बात है से जोडती है इसके बात यहां पर हम देखते हैं आगे इसमें आप इसमें से क्या है इसमें pancreatic juice पिये जो pancreas से आए और bile juice पिये जो इहर से आए गौल्पेटर से आए ठीक है अब bile जो इह क्या है यहां पर एक swollen structure एक swollen structure यह से बन जाता है उसे हम प्याब्याते है है we call it hepto pancreatic duct या embola of weter hepto pancreatic duct या embola of weter यहां पर एक splinter और होता है जो इसके regulation को रोपता है किसके फ्लो को bile juice और pancreatic juice दोनों मिलकर आए है उसको ठीक है तो इस लिट है तो गए व्रिंट आ कि तरफ से भी आ रहा है वार्व उस ब्रिशन करता है और शुक्य हो रहा है है तो थियर और यहां को फॉट हो रही है और यहां पर यह इस स्थिंटर है जो इसके फ्लो को रोप रहा है या रेमृट कर रहा है जो हम कहते हैं क्या स्फिंक्टर ओडी स्फिंक्टर ओडी ठीक है अच्छा इसमें एक खास बात यह है कि पैंक्रियास के पास अपनी परसनल जट होती है जो की सीदे-सीदे ड्युट पहों का पहुच सकती है जो इस पाथवे का साराम लेती है ठीक है ठीक है टक है ड्यूट कि थे पशिंआ का पाथि एट केशना वे-स गयाइपThe पिंठेली ति पेंडीयाटिक जूस पैंक्रियास कें ड्युट इंटी इंटीयश जोस्ट इंटी है तो यह बात हो गया इसके बाद बाइंट उसका function क्या है पहना function है neutralization of acid in kind काइंड काइंड में बताया था कि जब stomach में partial dietion हो जाता है food का तो वो kind बन जाता है फिर जो enter करता है duodenum में अब वो kind कह रहाता है ठीक है उस kind में HCL presented क्योंकि उस टॉपक से आ है उस HCL का neutralization होना बहुत जरूरी है उस HCL को खतल होना बहुत जरूरी है क्यों क्योंकि वो intestine की ball को damage कर सकता है ठीक है तो neutralization of HCL in kind emulsification बतला बड़े बड़े जो fatty globules है like these are fat globules they will be broken down into fat droplets he fed globules with globules or he can fat globules or these are fat droplet fat globules fat globules by the action of bile juice इसी प्रोदस को हम कहते है emulsification activation of pancreatic lipase pancreatic juice होता है उसमें एक enzyme होता है pancreatic lipase वो lifease enzyme को active करने के लिए bile juice की रख पढ़ती है तो bile juice activate करता है अधरा इसमें रहता है absorption of fat soluble vitamins A, D, E, K यह चार fat soluble vitamins होते है they are absorbed they can be absorbed only with the help of bile juice ठीक है तो यह चार function है bile juice की हम देखते है function of liver तो liver के बहुत सारे functions है बहुत main order नहीं है बहुत vital order नहीं है तो उसके सारे functions को और देहनी गोहिश करते है जो important functions है सब मैंने production of bile juice यह हमने देख लिया कि इसके अदर जो hepatocytes होती है okay Deamination मतलब कि amino acids चो होती है हमारी body में उनका deamination करती है मतलब उसमें से amine group को निकाल देती है Amino acid में से amine group का removal कर देती है ammonia बचता है ammonia फिर urea cycle में जाता है और convert हो जाता है urea और फिर urea हमारे urine के दुर body से पास आप हो जाता है तो क्या हुआज में amino acids ammonia ammonia तनबाट हो जाएगा इसमें urea में कैसे होगा ammonia फिर जाएगा इसमें urea cycle में हमारे liver में urea cycle जलती है ammonia जो है उसमें जाके इंटर कर जाएगा और cycle में बनेगा urea और फिर urea हमारी body से urine के दुरू पास आप हो जाता है तो इसको रोट कर ली जाएगा glycogenesis मतलब glycogen का बनना हमारी body में जो carbohydrate होते है वो glycogen भी form एस्टोल होता है plants में starch की form में होता है तो ये glucose जो glycogen बने की process कहते है glycogenesis glycogenesis कहा होती है glycogenesis glycogen टूटता है glucose में जब हमें energy चाहिए होती है ये भी कहा होती है glycogenesis glycogen glycogen टूटना lypogenesis lipids का बनना या formation of lipids detoxification हमारी सारी सेज़ट जब metabolism करती है तो वो एक toxin या फिर एक poison release करती है उसका नाहा होता है क्या prusic acid और liver उस prusic acid को लगाता detoxify करता है तो इस तरह के से detoxification किसका एक function detoxification detoxify prusic acid कहां सा आप prusic acid है it is produced by all the cells during metabolism heparin formation हमको पता है heparin blood vessels के अंदर blood clot को रही रहने देता तो यह heparin जो होता है natural clot buster है तो कैसे कहां बनता है liver में बनता है fibrinogen and prothrombin formation हमारी जो कहीं चोट लग जाती है in fetal stage embryonic stage में RBCs है वो कौन होनाता है york sac लेकिन जब fetal stage में आता है क्या difference होता है fetus and embryo में till the 8th week of pregnancy till the end of 8th week of pregnancy fertilized egg is known as embryo और उसके बाद 9th week से लेकर delivery तक उसमें fetus कहते है तो fetal stage में जो hemopoicism होती है यह मतलब production of blood cells हो रहा है वो liver कर रहा है ठीक है phagocytosis by kuffer cells liver phagocytosis भी करता है उतला पूप pathogen body में रहा रहता enter करेगा it can engulf that कैसे with the help of kuffer cells इसके पास एक खास kuffer cells होती है यह बहुत important इस बहुत questions आते है ठीक है storage liver can store glycogen fat super vitamins and fat इन तीनों को यह store कर सकता है अचा सके राबबा liber जो होता है vitamin A को बना सकता है कैसे बनाता है जैसे आख carrot कहते हो carrot में क्या होता है carrot में wanna vitamin A क्या होता carrot में होता betacarotene जब अब उसको खाते है to betacarotene by liver इस तरह की से carrot से vitamin A vitamin A मिलता है ठीक है तो यह हो गे है liver complete अब हम देखते हैं, pancreas, pancreas भी ये लास्ट क्या है, digestive gland है, तो pancreas में, ये structure है pancreas का, pancreas में बीचों बीच, यहां पर एक सरकल सा होता है, इसमें किश different type लेंपी cells मिलती हैं उको, ये पूरे एले के किलाता है, अंदर वाला, आयलाइट आफ लेंगर हैंस इसके अदर बहुत चार टाइपी डिफरेंट-डिफरेंट सह हैं उसके वारे बात भी नहीं करेंगए क्योंकि यह पार्ट है कॉनसा आयलाइट आफ लेंगरा यह पार्ट यह पार्ट पार्ट है यालिकि यह अनुगराइड सिस्टम backend के देखे जो अंदरवाला portion है ये endocrine है जो बाहरवाली जी cells गहीं देरेगी ये exocrine तो ये जो बाहर cell का नाम क्या होता है SNR cell SNR cells ये cells pancreatic juice produce करती है तो pancreatic juice secreted by SNR cells pH का इसकी pancreatic juice युसकी 8.4 हायरी अलगा है ठीक है secretion 500-800 ml पर दे इत कंटेन्स बिलो डाइस्टर एंजाइम्स ये सारे एंजाइम्स से हमें लिखे हुए ये कंटेंब रहती है कौनबाद से कार्भाहिरेट के लिए pancreatic amylase amylase हमेशा कार्भाहिरेट के लिए होते हैं जैसे कि saliva amylase हमारे माउथ में था तो pancreatic amylase एक ही ये बस फॉर प्रूटीन के लिए इसके पास तीन इसके काम गरते हैं हुआ हम देखे okay so here we complete that is difference